नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में, आपके साथ मैं पूनम। खालिस्तानी आतंकी गुरपतवंत सिंह पन्नू की हत्या की साजिश रचने के विरोध में खालिस्तानियों ने अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में भारत के खिलाफ रैली निकाली। ये रैली अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में स्थित गोल्डन गेट ब्रिज के पास से निकाली गई। हालांकि खालिस्तानी समर्थक रैली में ज़्यादा भीड़ जुटा पाने में असमर्थ रहे, मगर रैली के दौरान खालिस्तानियों ने भारतीय झंडे का अपमान किया। ये रैली बीते शनिवार को निकाली गई, जिसमें खालिस्तानी समर्थक रेफरेंडम के झंडे अपने गाड़ियों पर लगाकर वहां पहुंचे। खालिस्तानियों ने रैली के दौरान पीएम मोदी, भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर और भारत के सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल वांटेड के पोस्टर लगाए। ज-, इस दौरान खालिस्तानियों ने भारत के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। रैली में आए खालिस्तानियों ने अपनी गाड़ी के पीछे भारतीय झंडे को लटकाया हुआ था, जिससे झंडा जमीन पर लग रहा था। साथ ही रैली में खालिस्तानियों ने भारतीय सरकार को टेररिस्ट बताया। भारत सरकार ने 2019 में आतंकी गतिविधियों को चलाने के आरोप में गैरकानूनी गतिविधि रोकथाम अधिनियम यानी यूएपीए के तहत पन्नू के संगठन एसएफजे पर बैन लगाया। गृह मंत्रालय ने अपनी अधिसूचना में कहा था कि सिखों के लिए रेफरेंडम की आड़ में एसएफजे पंजाब में अलगवाद और उग्रवादी विचारधारा का समर्थन कर रहा है। पन्नू पर साल 2020 में अलगवाद को बढ़ावा देने और पंजाबी सिख युवाओं को हथियार उठाने के लिए प्रोत्साहित करने का आरोप लगा। इसके बाद केंद्र सरकार ने 1 जुलाई 2020 को पन्नू को यूएपीए के तहत आतंकी घोषित किया। 2020 में सरकार ने एसएफजे से जुड़े 40 से ज़्यादा वेब पेज और यूट्यूब चैनलों को बैन किया। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।